प्राप्ति जानकारी के अनुसार अमजरी पुलस थाने के शंकर नगर चौक पर दाजश्वलर्स नाम से फर्यादी चेतन वस्तानी अमजरी हिल रोड गांधी नगर निवासी की सराफा दुकान है पिछले साल 17 दिसंबर को आरोपी महिला अपने बेटे के साथ इस दुकान में खरीदारी के लिए आई थी तब इन दोनों ने दुकान से सोने का कंगन नजर चुरा कर चूरी कर लिया था शाम के समय काउंटिंग के दौरान जब सोने का कंगन कम दिखा और सीसी टीवी कैमरे को चेक किया गया तब महिला की चूरी की वारदा सीसी टीवी कैमरे में दिखाई थी इसके बाद उनके खिलाफ अमबजरी पुलिस थाने में मामलत दर्च किया गया रविवार शाम आरूपी महिला दुबार अपने बेटे के साथ शंकर नगर इस्तित उसी सराफा दुकान में पहुची थी हाला कि इस बाद दुकान में काम करने वाली महिला ने उसे पहचान लिया और इसकी शिकायत अमबजरी पुलिस से कर दी इस सबार भी यह महिला इससे पहले की अपनी ठगी की मनसूबों को अंजाम दे पाती पुलिस ने मौके पर पॉच कर इन दोनों को हिरासत में ले लिया गौर तलबे की आरूपी चेतन कंप्यूटर इंजिनियरिंग में दूती वर्ष की पढ़ाई कर रहा है जबकि उसकी मा हाउस वाइफ है उसकी पिता वैपारी बताये जा रहे है पुलिस ने इन दोनों को सोमवार को कोर्ट में पेश किया जहां कोर्ट ने इन दोनों को जेल रवाना कर दिया माघिल वर्षी चे डिसेंबर महिने आत दास ज्वेलर्स शंकरनगर चाओके थे एक महिला हो एते चे सोबत एक इसम असे दोन इसम दोन व्यक्ति आले होते है आनि तेनी हाथ चला भीने यवर पास 25 ग्राम होजना चे सोने चे बांगड़या ते तुन चोरी केला होते है काल दिनांक दहा एप्रिल रोजी पुनाशी माहिती मलाली कि ते ठीका नी ते सम परत आले ले आहे ते सोंशेत रित्या वागता है ते वर उन पोलिसानी ते ठीका नी जाओन तपास केला आसता मागिल घटने तील चोरी ते नीज केले चे निश्पन जाले ते मते ते ना तावेद गेहून पुडिल तपास करून चोरी केलेला मुद्दे माल 25 ग्राम सोने चे बांगड़या रिकावर करने ता लेले यह माहिले चे खिमा त्या इसमा चे पूर्वी चे गुने रेकॉर्ड नाही है तपासा तास निश्पन जाले प्राथमिक दृष्ट्या क्यांबरा परसन अकलेश भारत वाज के साथ अभिशेक पांसी BCN News नाख पोरू